देखिए, ये बहुत बड़ा ब्रेक थ्रू है। मैं समझता हूँ कि P C B या pakistan Cricket या पाकिस्तानी क्रिकेट फैंस ये डिज़र्व करते हैं ब्रेक थ्रू, क्योंकि हमने बहुत मेहनत की है। परसेप्शंस नेगेटिव बिल्डअप हुए हुए थे कई अरसे से pakistan के बारे में, वो डिमोलिश हुए हैं। एक तरह से हमारी क्रिकेट में कॉन्फिडेंस दिखाया गया है, हमारी मैनेजमेंट स्किल्स में कॉन्फिडेंस दिखाया गया है और फिर ये सब जो मेला सजता है ये फैंस के लिए सजता है और फैंस ने बहुत कुर्बानियाँ दी हैं, बहुत देर तक हम रिसीविंग एंड पे रहे हैं और इसलिए ये एक मैसिव मैसिव ब्रेक थ्रू है। सो मैं सबको मुबारकबाद देना चाहता हूँ इस सिलसिले में। ऐसा जब आपको एक ग्लोबल इवेंट मिलता है तो सबसे पहले तो दुनिया की नज़रें आप पे जम जाती हैं, फिर आपकी अकाउंटेबिलिटी भी शुरू हो जाती है कि आप कितने पानी में है regarding delivering a world class product and an event. So हम इंशाल्लाह पूरी मेहनत करेंगे कि कहीं कसर ना रह जाए, मगर ये बहुत सारी जगहों के ऊपर जो मैं ब्रेक थ्रूज़ की बात करता हूँ वो इकोनॉमी की ब्रेक थ्रू है। देखें, आपको बहुत सारी नौकरियाँ लग जाती हैं, जो एड ऑन्स हैं ना उसमें बहुत सारे लोगों का फ़ायदा होता है, फिर एक फील गुड फैक्टर क्रिएट होता है pakistan में। और हमने देख लिया वर्ल्ड कप कैंपेन में कि किस तरह सारा मुल्क ओवरसीज़ पाकिस्तानी जुड़ गए इस टीम के साथ और एक ही नारा था, pakistan जिंदाबाद। सो वो जो एक एक अपनी कॉन्फिडेंस आता है ना एक नेशन में, वो प्राइसलेस होता है इस तरह का अगर आपको इवेंट मिल जाता है। So from economic, from eyeballs, from fan perspective, from अपनी स्किल्स कि हम कहाँ पे हैं। और सबसे इम्पॉर्टेंट बात हमें नहीं भूलनी चाहिए कि सब चीज़ मिलने के बाद फिर हमें टीम भी वर्ल्ड क्लास उतारनी है मैदान में, क्योंकि अगर रिजल्ट्स घर में नहीं मिलेंगे तो फिर काम जो है वो सादा सा लगता है, वो अधूरा लगता है। सो जितनी मेहनत ऑफ the field हुई है इस ग्लोबल इवेंट को हासिल करने के लिए, हमारी प्रेजेंटेशंस गई, वो कबूल की आई सी सी लेवल के ऊपर, उतनी मेहनत अब हमें करनी है एक वर्ल्ड क्लास टीम उतारने के लिए। आई सी सी में यही मैंने किया है कि हमें इन्वेस्ट करना है एक दूसरे के इमोशंस में, हमें इन्वेस्ट करना है एक दूसरे की फ्रस्ट्रेशन में कि क्या फ्रस्ट्रेशंस हैं एक ए, एक नेबर को या एक ब्रदरली बोर्ड मेंबर को, जिससे कि उसकी क्रिकेट में दरारें पड़ती हैं, रोड ब्लॉक्स खड़े होते हैं। सो सब हमें एक पेज पे होना है, क्योंकि अगर क्रिकेट उसकी ग्लोबल वैल्यू है और अगर क्रिकेट को ग्लोबलाइजेशन पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए कि कहाँ कहाँ जाके ये हिट करती है, तो अगर आपके मेंबर्स ही खुश नहीं होंगे तो फिर आगे ये काम नहीं चल सकता है। सो उस लिहाज से ये एक हमारे लिए ए, एक ग्रेट कमबैक मैं कहूँगा ऑफ सॉर्ट्स, इसलिए कि इंग्लैंड के यहाँ पे आना और अपनी पोजीशन एक्सप्लेन करना, इसी तरह से ऑस्ट्रेलिया का टूर अनाउंस होना, न्यूजीलैंड रिविज़िट कर रहा है और शेड्यूल हमें देगा अपने मैचेस खेलने के लिए। सो ये बड़ी अच्छी चीज़ें हैं, क्योंकि हमेशा से जो एक हमारी एक टारगेट और एक जो हमारी दिलचस्पी और एक हमारी जो ख्वाहिश थी वो यही थी कि ये जो वेस्टर्न कंट्रीज़ हैं ये pakistan आए। तो जब ये आती हैं तो फिर बहुत इसका फ़र्क पड़ता है। You know I balls जो हैं वो पॉजिटिव होती हैं, हेडलाइंस पॉजिटिव होती हैं। घर में वर्ल्ड कप खेलना या एक ग्लोबल इवेंट में हिस्सा लेना, इससे बड़ा कोई ए, ए, एक तरह से एजाज़ नहीं होता है, क्योंकि जब आप फील्ड में उतरते हैं, जैसे कि हम सत्तासी के वर्ल्ड कप यहाँ pakistan में हुआ था या छियानवे का वर्ल्ड कप हुआ था जिसका मैं पार्ट था, वो फीलिंग अलग होती है। आपकी बॉडी लैंग्वेज, आपका एक सेल्फ बिलीव जो है वो स्काई हाई होता है और आप में ये फीलिंग होती है कि आप अपने फैंस को ही डिसअपॉइंट नहीं कर सकते, तो हारना ऑप्शन ही नहीं होता, आपके जहन में ही नहीं आता। और फिर जब फैंस ताली बजाते हैं तो फिर आप आपको महसूस होता है कि आप क्या कंट्रीब्यूट कर रहे हैं इनके लिए। और ये जो गेम है ये फैंस के लिए है, अपने लिए भी आप खेलते हैं ऑब्वियसली और अपने आप को चैलेंज करते हैं, मगर घर में खेलने से आपकी क्रिकेट जो है वो आसमान पे चली जाती है। और इसलिए भी जैसे मैंने पहले कहा कि एक मेजर ब्रेक थ्रू मिला है हमें।